So in this video let us start exercise 8.3 question number 1 evaluate. So there are four parts. Now first of all consider first sin 18 degree by cos 72 degree. इसका वैल्यू हमको यहाँ पे इवेल्युएट करना है तो इसी के जैसा सेकंड पार्ट हो गया इसी तरह से थर्ड एंड फोर्थ ये दोनों एक जैसा है तो इसमें से हम लोग दो पार्ट समझने के लिए यहाँ पे देखेंगे। सो, पहले क्वेश्चन को देखिए sine 18 degree by cos 72 degree. तो अब इसमें पहले हम लोग कैसे जानेंगे कि ये इसी टॉपिक का क्वेश्चन है? तो इसमें देखिए 18 और 72 इसको अगर हम लोग प्लस कर देंगे दोनों एंगल को 90 हो जाएगा है ना? Eight two ten seven one eight one nine that is इन दोनों का सम 90 डिग्री हो रहा है। इसका मतलब कि it is a pair of complementary angles मतलब ये क्वेश्चन हमारा इसी टॉपिक से रिलेटेड हो गया। ठीक है? अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, किसी एक वैल्यू को, किसी एक रेशियो को दूसरे में कन्वर्ट करेंगे। जैसे यहाँ पे या तो हम न्यूमरेटर में फॉर्मूला लगा सकते हैं या डिनोमिनेटर में, किसी पे भी लगा सकते हैं आप, जो भी हमको यहाँ पे खुद डिसाइड करना पड़ेगा। So here sine eighteen by cos seventy two और अभी हम लोग फार्मूला पढ़े थे sine ninety sorry sine A equal to cos ninety minus A. यहाँ पे हम लोग ये फार्मूला अभी पढ़े थे sine ninety minus A equal to cos A, या उसको उल्टा बोल सकते हैं cos A equal to sine ninety minus A, दोनों इक्वल है, किसी को भी पहले बोलेंगे बाद में बोलेंगे। तो हम यहाँ पे अगर साइन को बदलना चाहते हैं तो इस फार्मूले को लगाएंगे, और अगर कॉस को बदलना है तो इस फार्मूले को लगाएंगे। तो हम न्यूमरेटर को कन्वर्ट करने जा रहे हैं यहाँ पे, तो न्यूमरेटर में क्या है, साइन, साइन ए, साइन किस में बदल जाता है, कॉस में, तो साइन ए को लिख सकते हैं कॉस नाइन्टी माइनस ए, ठीक है। और यहाँ पे ए क्या है, ए कोई एंगल, एंगल क्या दिया है 18 degree, means sine 18 degree equal to cos 90 minus A. A कितना है 18 डिग्री, यहाँ भी ए है यहाँ भी ए है, तो ए का वैल्यू यहाँ पे 18 दिया हुआ है। अगर हम चाहें तो इसको भी कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी एक को कन्वर्ट करना, दोनों को नहीं बदलना है, ठीक है। तो sine 18 degree sine A equal to cos 90 minus A, that is cos 90 minus 18, इसको करेंगे तो कॉस 72 आ गया, मतलब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा cos 72। So therefore sine 18 degree by cos 72 degree, फिर क्वेश्चन यहाँ लिख रहे हैं इक्वल टू साइन 18 की जगह क्या लिख सकते हैं कॉस 72, तो देखिए ये हो गया कॉस 72 इसकी जगह बाई कॉस 72, ये उतर जाएगा as it is, that is 1, cut गया पूरा पूरा डिवाइड हो गया तो 1 आ गया। अगर हम इसको, इसको भी बदल दें तो ये साइन में बदल जाता है, फिर कट के 1 ही आता, आंसर यही आएगा। बट ये डिसाइड करना है कि हमको इसमें किसको कन्वर्ट करना है।
तो ये फार्मूला यहाँ पे यूज़ करेंगे हम लोग, ठीक है। Now let us see one more part, consider third part. Third में दिया है cos 48 degree minus sine 42 degree. फिर देखिए इन दोनों का सम 48 प्लस 42 90 हो गया। इसका मतलब it is a pair of complementary angles. हम लोग अभी पढ़ रहे हैं टॉपिक क्या है, trigonometric ratios of complementary angles. अब फिर यहाँ पे डिसाइड करना है कि इसको बदलना है साइन में या इसको कॉस में, दोनों में से किसी एक को डिसाइड करना पड़ेगा। तो इसी को हम लेके चल रहे हैं फर्स्ट टर्म को ही। कॉस ए, यहाँ पे क्या लिखा है, कॉस ए, ए की जगह क्या लिखा है, 48 डिग्री, ठीक है। और फार्मूला क्या होता है यहाँ पे देखिए, कॉस ए, कॉस ए को क्या लिख सकते हैं हम लोग, साइन 90 माइनस ए, ये फार्मूला यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। कॉस ए को कन्वर्ट कर रहे हैं साइन में, तो देखिए यहाँ पे cos A that is sine 90 minus A, A की जगह क्या लिख दिया हम लोग, 48, फार्मूला वही यूज़ हो रहा है, माइनस इसको कुछ नहीं करेंगे, उतार दिए। और ये भी हो जाएगा sine 90 minus 48 that is sine 42 minus कर दोगे इस एंगल को तो 42 हो जाएगा, sine 42 minus sine 42 that is ये माइनस होके सेम चीज़ क्या आ गया, जीरो यहाँ पे। तो यहाँ ध्यान से आपको ये फार्मूला कॉम्प्लीमेंट्री रेशियो वाला फार्मूला हम लोग यूज़ करेंगे और किसी एक टर्म में, पेयर में किसी एक में यूज़ करेंगे। पेयर में आ रहा है ये 48 42, ये पेयर हो गया, ऐसे यहाँ पे पेयर हो गया, ठीक है। Now see, let us see one more question number 2, first part. Here tan 48 degree into tan 23 into tan 42 into tan 67 equal to 1। इसमें प्रूफ करना है कि ये चारों Trigonometric रेशियो का प्रोडक्ट इंटू है यहाँ पे इक्वल टू 1 आएगा। इसी तरह से इसको आप समझ के करेंगे सेकंड पार्ट को। तो इसमें देखिए यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड हम लोग लेके चलें क्योंकि प्रूफ that बोला है, सो that, तो एल एच एस लेके चलेंगे, आर एच एस ला देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो एल एच एस में ये पूरा उतार दिए पहले चारों रेशियो को यहाँ पे, और अब यहाँ देखिए यहाँ पेयर में आया 48 42, ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का पेयर हो गया, 90 हो रहा है। इसी तरह से 23 और 67, इन दोनों का सम भी कितना होगा, 90 होगा। तो यहाँ दो पेयर बन गए, एक tan 48 into tan 42, इसको एक ब्रैकेट में ले लिए हम लोग, फिर tan 23 into tan 67 second pair, ठीक है। ये it is a pair of complementary angles. और अभी हम लोग इसके पहले बताए थे कि इन दोनों में से किसी एक को कन्वर्ट करेंगे हम लोग, तो tan किसमें बदल जाता है, कॉट में, ठीक है। तो अगर इसी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं tan 48, तो tan A, tan A का फार्मूला यहाँ पे है tan A equal to cot 90 minus A. So with the help of this formula cot 90 minus A, A that is 48, Okay, into tan forty two उतर गया यहाँ पे, इंटू इसी तरह से ट्वेंटी थ्री को हम लोग कॉट में बदल देंगे, ninety minus twenty three, ninety minus A into tan sixty seven. अब इसको सॉल्व कर देंगे तो ninety minus forty eight that is forty two, cot forty two into tan forty two into cot sixty seven into tan sixty seven. और एक फार्मूला शुरू में हम लोग पढ़े थे फर्स्ट एक्सरसाइज में, कॉट और टेन बोले थे दे आर रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल का मतलब कि cot equal to one by tan. हम लोग जब किसी का रेसिप्रोकल लिखते हैं तो उसका वन बाई कर देते हैं, cot A equal to one by tan या tan A equal to one by cot. ये रेसिप्रोकल का फार्मूला होता है। जैसे एक्स का रेसिप्रोकल एलजेब्रा में हम लोग पढ़ते हैं वन बाई एक्स, तो कॉट का रेसिप्रोकल हो गया one by tan forty two, ये इसका यहाँ पे reciprocal into tan forty two. इसी तरह से cot sixty seven its reciprocal one by tan sixty seven into tan, ये उतर गया यहाँ पे। दिस इज़ द फार्मूला, ये फर्स्ट एक्सरसाइज का फार्मूला है। और ये कट जाएगा, टेन फोर्टी टू ऊपर नीचे कट जाएगा, बचेगा वन इंटू यहाँ पे इंटू है, इंटू यहाँ भी कट गया one, so one into one that is one. So this is the R H S, हमको आर एच एस मिल गया। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर वन और टू को सॉल्व करेंगे with the help of these six formulas. इन्हीं को यूज़ करके हम लोग पहले और दो क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके।